डियर स्टूडेंट, आज मैं आप सभी को प्रॉफिट लॉस के चैप्टर में प्रॉफिट लॉस पर आधारित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बताने जा रहा हूँ। इससे पहले वाले वीडियो में हमने आपको उसके सूत्र के बारे में बताया था, आज उसके प्रश्नों के बारे में हम देखते हैं। यहाँ पर पहला प्रश्न आपको दिया गया है कि एक वस्तु रुपये पाँच सौ में खरीद कर छः सौ रुपये में बेच दी गई, इस सौदे में कुल लाभ तथा लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। दूसरा प्रश्न है, सात सौ बयालीस की लागत से तैयार एक वस्तु को रुपये सात सौ में बेचा गया, इस प्रकार वस्तु पर कितने प्रतिशत की हानि हुई? तो दोनों प्रश्न एक ही जैसे हैं, एक ही तरीके से लगेंगे। तो यहाँ पर देखें, जब कोई चीज़ खरीदी जाती है तो खरीदने को हमने पिछले वीडियो में बताया था कि जब कोई जिस मूल्य पर कोई वस्तु खरीदी जाती है उसे हम क्या कहते हैं, क्रय मूल्य कहते हैं, और जिस मूल्य पर कोई वस्तु बेची जाती है उसे हम क्या कहते हैं, विक्रय मूल्य कहते हैं। तो यहाँ पर क्रय मूल्य आपका कितना हो जाएगा, पाँच सौ रुपये हो जाएगा, विक्रय मूल्य छः सौ रुपये हो जाएगा। यहाँ पर लाभ निकालना है तो लाभ का फार्मूला हमने पिछले वीडियो में आप सभी को बताया था, लाभ बराबर होता है विक्रय मूल्य माइनस का क्रय मूल्य। तो यहाँ पर देखेंगे लाभ बराबर विक्रय मूल्य आपका छः सौ था, छः सौ माइनस का पाँच सौ बराबर कितना आ गया हमारा, सौ रुपये। तो सौ ये हमारा क्या हो जाएगा, लाभ हो जाएगा। फिर प्रश्न में पूछा गया है प्रतिशत लाभ ज्ञात कीजिए, तो प्रतिशत लाभ बराबर हो जाएगा कुल लाभ गुणे सौ बटे क्रय मूल्य। तो कुल लाभ हमारा कितना है सौ, फिर सौ रहेगा गुणे में, और क्रय मूल्य कितना है पाँच सौ। इसको जब हल करेंगे तो हमारे यहाँ पर कितना आ जाएगा, बीस प्रतिशत आ जाएगा। तो प्रतिशत लाभ बराबर कितना हो जाएगा, बीस प्रतिशत। दूसरा जो प्रश्न है सभी बच्चे अपने घर से कर लेंगे, ठीक। अगला प्रश्न देखते हैं, किसी वस्तु को रुपये चौबीस में बेचने पर उतने ही प्रतिशत का लाभ होता है जितना वस्तु का क्रय मूल्य है, वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। फिर ये दोनों प्रश्न एक जैसे हैं, इसमें लिखा गया है एक कुर्सी जब रुपये एक सौ चवालीस में बेची जाती है तो उतने ही प्रतिशत का लाभ होता है जितना कुर्सी का लागत है। कुर्सी की लागत ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर हमने सूत्र लिख दिया है, ये कई तरीके से सवाल लग जाते हैं ये। तो इसमें एक मैंने साधारण सा सूत्र लिख दिया है, क्रय मूल्य बराबर दस गुणे अंडर रूट पच्चीस प्लस विक्रय मूल्य माइनस का पचास। जब आपको लाभ निकालना होगा, लाभ दिया होगा मतलब उतने ही प्रतिशत का लाभ होता है, तो आप ये वाला फार्मूला लगा देंगे, आंसर आ जाएगा। तो क्रय मूल्य बराबर हो जाएगा दस गुणे अंडर रूट पच्चीस प्लस विक्रय मूल्य की जगह कितना रखेंगे हम, चौबीस, और माइनस का पचास। चौबीस कहाँ से आ जाएगा, ये आपको पहले में चौबीस दिया गया है, चौबीस में बेचने पर जो चीज़ बेची जाती है वो विक्रय मूल्य होगा, तो यहाँ पर चौबीस हो जाएगा। फिर ये चौबीस और पच्चीस आपस में जुड़े कितना हो जाएगा, अंडर रूट उनचास। उनचास ये सात का वर्ग है, तो जब इसकी गुणा करा देंगे दस से तो सत्तर हो जाएगा, सत्तर माइनस पचास बराबर कितना आ जाएगा आपका, बीस रुपये हो जाएगा। ठीक, तो अगला प्रश्न सभी बच्चे घर से कर लाएंगे, चौथा नंबर। ठीक है, धन्यवाद।